आप कल्पना कीजिए कि अगर मैं राजनीति में हूं और लोकसभा में हूं, उनके सामने बोल, लोकसभा तो कोई नहीं खरीद सकता ना। वो विरोध का नहीं था, मैंने कभी नहीं कहा कि इनको वोट मत दीजिएगा। आज के दिन में अगर आप ये झूठ बोल रहे हैं कि युद्ध रुकवा दिया प्रधानमंत्री ने और विदेश मंत्रालय का प्रवक्ता कह रहा है कि ऐसी बातें मजाक की बातें होती, आपने मेरा किया बहिष्कार और आप मुझसे तारीफ के तलबगार हैं। वाह, शहर में ऐसा कातिल आ जाए तो लोग अपने अपनी हत्या पे गीत गाने लग जाएं कि मेरा भी कत्ल किया जा रहा है, शहर में एक ऐसा कातिल आया है, है ना। लोग सरसों का तेल, घी, पैसा, रुपया, लैपटॉप सब लेकर आ गए, लो ये वो क्या चाहिए। मुझे काम नहीं मिलना हमेशा इस बात की याद दिलाएगा कि इनकी जेब में चाहे जितने भी पैसे हैं, जिगर में दम नहीं है।
बतौर पत्रकार, क्या एक पत्रकार की छवि बैलेंस जर्नलिस्ट की नहीं होनी चाहिए बनिस्बत सिर्फ मुखर विरोधी होने के?
मेरी सारी आलोचनाएं बैलेंस हैं, अगर आप देखें तो। कोई प्रोग्राम स्पेसिफिक बात नहीं करना चाहता है, है ना। और सरकार तो एक ही थी जो केंद्र की सरकार थी। अब उसको बैलेंस करने के लिए मैं भारत के 28 राज्यों में मैं घूमूं और वहां की खबरें करूं तो ये तो जाती है ना कि एक पत्रकार से आप उम्मीद कर रहे हैं कि हर वो खबर वही कर दे ताकि वो अपने आप को बैलेंस साबित करे। बल्कि ये देखना चाहिए कि जो शो मैंने किया है, क्या मैंने वो बात पत्रकारिता के उसूलों से आगे जाकर की है। जिस तरह से मीडिया गोदी मीडिया में बदला है, टीवी पे रहते हुए अगर मैं नहीं कहता तो कौन कहता। तो मैं, मेरे विरोध का स्वर जो था वो सवाल का स्वर था, वो विरोध का नहीं था। मैंने कभी नहीं कहा कि इनको वोट मत दीजिएगा, किसी से नहीं। जब नौकरी सीरीज मैंने की थी तो जो लड़के मुझसे मिलने आए थे उन्होंने कहा कि मैं, वो मुझसे नफरत करते हैं और वो प्रधानमंत्री के आजीवन सपोर्टर रहेंगे।
जी।
मैंने कहा मुझसे फिर क्यों कह रहे हो? मैंने कहा आप ही कर सकते हैं क्योंकि बाकी लोग नहीं कर रहा है। तो जो उस नौकरी सीरीज से जिन लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर मिला वो आज भी उन्हीं के सपोर्टर हैं। तो मैं तो उनका काम कर रहा था ना, तो ये पत्रकार का काम था।
जी।
तो नौकरी सीरीज करना नरेंद्र मोदी का विरोध नहीं है। अगर आप कोरोना में लेकर झूठ बोल रहे हैं और वो बता देना, उनका विरोध नहीं है। ऐसी कोई आवाज मैंने इस तरह से नाजायज तरीके से नहीं उठाई। जब इस देश के किसानों को गोदी मीडिया ने आतंकवादी कह दिया तो उसके खिलाफ बोलने के लिए कौन सा ऐसा तराजू था मेरे पास जो मैं बैलेंस करता? वो तो बात ही गलत थी ना। हमारे देश के किसान आतंकवादी नहीं है। मैं कहां से एक दूसरा बटखरा लाता कि इसमें तौल के बताता कि कुछ किसान आतंकवादी हैं, कुछ किसान आतंकवादी नहीं है। क्या मैं ऐसा कर सकता था? मैं तो नहीं कर सकता था। तो इसलिए लोगों को लग जाता है कि ये कोई विरोधी है, पर यह विरोधी नहीं है।
पर विरोध में एक ये तो बात सही है कि आपने वो मुद्दे उठाए, लेकिन जो लोग ये भी कहते हैं कि आपको इस सरकार का किया हुआ कोई भी काम अच्छा नहीं दिखा।
इसका, इस सरकार ने जो हजारों करोड़ रुपए के विज्ञापन खर्च किए वो किस लिए खर्च किए?
किस लिए खर्च किए हैं? आज के दिन में अगर आप ये झूठ बोल रहे हैं कि युद्ध रुकवा दिया प्रधानमंत्री ने और विदेश मंत्रालय का प्रवक्ता कह रहा है कि ऐसी बातें मजाक की बातें होती हैं, हम मजाक में भी नहीं कहते, शायद ऐसे कुछ उनके वाक्य थे। मुझे क्या करना चाहिए? मुझे वो स्टोरी करनी चाहिए या सरकार ने एक किलोमीटर सड़क बनाई थी वो करनी चाहिए? आप मुझे बता दीजिए। मेरा अपना फैसला है कि ये झूठ बोला गया है, ये पहले करना चाहिए। और जो बड़ी कीमत, जो बड़ा नुकसान हो रहा है, आप ये नहीं कह सकते कि 500 किलोमीटर सड़क बनाकर, दो एयरपोर्ट बनाकर, दो रेलवे स्टेशन अच्छा बनाकर आप पूरी संस्थाओं को तबाह कर दीजिए और कहिए कि सरकार ने ये अच्छा काम किया है। कम से कम मैं इस तरह की पत्रकारिता का समर्थक नहीं हूं। जो बड़े सवाल, और वो सवाल सिर्फ मेरे प्रोग्राम से नहीं उभरे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट को देखिए, सुप्रीम कोर्ट के भीतर से आवाज आ रही है कि जज बेल नहीं दे रहे नीचे के लोग। सिद्दीक कप्पन को इतने साल, भीमा कोरेगांव केस में क्या हुआ, कितने लोग रहे वहां पे। आज वो वॉशिंगटन पोस्ट रिपोर्ट कर रहा है आर्सेनल के जांच को लेकर कि स्टैन स्वामी के लैपटॉप में या डेस्कटॉप में जो भी एक मटेरियल प्लांट कर दिया गया, ये बाकी मीडिया क्यों नहीं करता है? तो बाकी तो नहीं कर, बाकी तो तारीफ में ही लगे हुए हैं। तो इतना सारा मीडिया, हजारों करोड़ का विज्ञापन, तो उसमें बताना चाहिए कि उस उतने विज्ञापनों में किस किस चैनल को दिया गया है जो राज्यसभा में पूछा गया और किस किस चैनल को नहीं दिया गया है। तो इससे भी पता चल जाएगा किस किस अखबार को नहीं दिया गया, किस किस अखबार को कोरोना की रिपोर्टिंग के बाद से ऐड कम हो गया है। वो सब देखिए तो आपको पता चलेगा कि दिन भर तो पूरा मंत्री से लेकर सब पूरा पूरा अमला जमला लगा हुआ है। मतलब इतने कातर हो गए हैं कि एक रवीश कुमार के मुंह से आप तारीफ सुनने के लिए बेचैन हैं। तो मेरी आलोचनाओं को तो स्वीकार कर लीजिए। आपने तो मेरे शो में प्रवक्ता नहीं भेजे, मंत्री नहीं भेजे, आपने मेरा किया बहिष्कार और आप मुझसे तारीफ के तलबगार हैं।
जी।
वाह, शहर में ऐसा कातिल आ जाए तो लोग अपने अपनी हत्या पे गीत गाने लग जाएं कि मेरा भी कत्ल किया जा रहा है, शहर में एक ऐसा कातिल आया है, है ना?
पर जिस तरह से आपकी आवाज़ एक तरह से यही मान के चलें अगर कि सवाल उठाती रही सरकार के खिलाफ, तो क्या रवीश जी किसी ऑपोजिशन पार्टी ने, पॉलिटिकल पार्टी ने आपको कभी रीच आउट किया ये कहते हुए कि आपको राजनीति में आ जाना चाहिए?
नहीं, ऐसा नहीं। दोस्त और इस तरह के शुभ चिंतक जो हैं वो कहते रहते हैं कि राजनीति में आना चाहिए, बहुत सारे लोगों की चाहत है, पर कहते रहते हैं लोग कि आपको आना चाहिए राजनीति में। लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि आप कल्पना कीजिए कि अगर मैं राजनीति में हूँ और लोकसभा में हूँ उनके सामने बोलते हुए, लोकसभा तो कोई नहीं खरीद सकता ना कि वो भी खरीद लेगा कोई सेठ आके, नहीं, वो तो नहीं खरीद सकता। <laughs> लेकिन बात यह है कि काम वो करना चाहिए जो आपके सपने में आए।
तो मुझे अभी भी मेरे सपने में टीवी आता है, तो मुझे लगता है कि ऐसे एडिट करना चाहिए, आपका स्टूडियो का रंग कितना सुंदर है, लाइटिंग कितनी अच्छी है, तो ये सब मेरे सपने के हिस्से हैं। जिस दिन ये सपना बदल जाएगा उस दिन मैं बदल जाऊंगा। और अब तो मैं संस्थागत पेशे में नहीं हूँ, इस पेशे ने मुझे बाहर कर दिया, तो मुझे पत्रकारिता के पेशे ने बाहर कर दिया है। तभी तो किसी अखबार ने नहीं कहा कि आप हमारे यहाँ कॉलम लिखिए, वो जो बड़े अखबार होते हैं, किसी चैनल ने नहीं कहा कि आप हमारे यहाँ आ जाइए। तो, तो सबको पता है कि ये कौन है।
किसी चैनल ने नहीं कहा कि आप आ जाइए,
इतना किसी चैनल, इतना कमजोर ये देश हो जाएगा। मुझे काम नहीं मिलना हमेशा इस बात की याद दिलाएगा कि इनकी जेब में चाहे जितने भी पैसे हैं, जिगर में दम नहीं है। तो वो अपने नोट गिने। तो मैंने यही कह, कह दिया ना करण थापर के इंटरव्यू में कि जिगर, जेब में नोट तुम रखो, जिगर में दम हम रखते हैं। अब जो बाहर आया सब दांव पर लगा के कुछ शेरो शायरी के अंदाज में बात ना कहे तो फिर किस लिए इस्तीफा दिया है?
लेकिन इसका जो मूल प्रश्न है रवीश जी वो ये कि आखिर तो मुकेश अंबानी भी सरकार के नज़दीकी माने जाते हैं और गौतम अडानी भी।
पर उनका कोई एडिटर नहीं आया था ना न्यूज़ रूम में, उनका कोई आदमी मीटिंग लेने तो नहीं आया था ना। उन्होंने कभी स्टेटमेंट दिया था कि सरकार की आलोचना करने की आ, का हिम्मत की, का साहस होना चाहिए? दिया था। उन्होंने कहा था कि हम ग्लोबल ब्रांड बनाएंगे, अल जजीरा जैसा इंडिया में होना चाहिए, नहीं कहा था ना। तो दोनों में बड़ा अंतर है, वो स्थिति है। मैंने इसलिए कहा कि ये सारी चीजें हैं, बेहतर है वही लोग बताएं जिसके पास इंफॉर्मेशन का एक्सेस है, हम इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। तो उसमें बिना करेक्ट इंफॉर्मेशन के या सभी इंफॉर्मेशन के एक्सेस के आप इस तरह से आप नहीं कह सकते, तो इंटरप्रिटेशन हो सकता है कुछ गलत भी हो जाए, तो बेहतर है कि इसका वही लोग जवाब दें।
ठीक है रवीश जी, अब फिलहाल हमें पता है कि आपने NDTV पे अपना, आपने यूट्यूब पे अपना चैनल लॉन्च किया।
आ, रोड पे आ गया हूं, अब क्या करूं।
<laughs> नहीं, लेकिन रिकॉर्ड नंबर जो है सब्सक्राइबर्स आपसे जुड़े, बहुत कम समय में इतने बड़े सब्सक्राइबर्स जुड़े, क्या यही प्लेटफॉर्म फ़िलहाल आप रखने वाले हैं?
<laughs> आ, फिलहाल के लिए तो हाँ, क्योंकि आ, बहुत सारे रिसोर्स की ज़रूरत है। मुकेश जी, मैं, मुझे कई लोगों ने कहा कि तुम क्यों बोल रहे हो, इंटरव्यू मत दो, चुप रहो, सब कोई अपना अपना देख रहा है। ज़रूर देखता होगा। मेरा अनुभव बड़ा बहुत अलग है और मैं ये नए पत्रकारों से कहना चाहता हूँ कि समाज के लिए बोलते रहना, समाज कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। मुझे नहीं छोड़ा, बहुत सारे लोग आए, उन्होंने कहा आपको कौन सी मशीन चाहिए, कौन सा कैमरा चाहिए, हम खरीद के देते हैं। लोग चेक लेके खड़े हो गए, लोग कैश लेकर खड़े हो गए, सबसे हाथ जोड़ के वो रोते रहे, हाथ जोड़ के उनसे कहना पड़ा नहीं मत, अभी मुझे नहीं चाहिए, मैं कर लूँगा, मतलब मुझे वैसे भी छोटी टीम बनानी है, घर के जिस कमरे में रहता हूँ उस कमरे में एक स्टूडियो बनाना, तो मैं कितने लोगों का आना जाना वहाँ कर सकता हूँ। पर समाज ने बहुत सपोर्ट किया है गजब तरीके से, और ये उसका समर्थन था जिसने तीन चार दिनों के भीतर वो आ, तीन मिलियन से ज़्यादा लोग सब्सक्राइबर हो गए एक चैनल में जिसमें कोई वीडियो नहीं था।
तो आ, ये मेरी आ, मेरे लिए बहुत अच्छा है कि जो मैंने कहा था कि मैंने अपनी पत्रकारिता के दौरान, प्राइम टाइम के दौरान दर्शकों की एक संस्था बनते देखा था। मुझे भी अंदाज़ा नहीं था कि वो संस्था इतनी मजबूत है कि मेरे पीछे आकर खड़ी हो जाएगी। और मैं आपको बता नहीं सकता, लोग सरसों का तेल, घी, पैसा, रुपया, लैपटॉप सब लेकर आ रहे हैं कि लो ये तुमको क्या चाहिए। विदेशों से पूछ रहे हैं तुम्हें कौन सा पैसा चाहिए, कितना पैसा चाहिए, लो। तो ये आम लोगों की ताकत है। तो वो है इस लोकतंत्र में इतना दम तो है ना कि अभी भी लोग खड़े हैं, भले रौंद दिया जाएगा देश को, कई तरीके से संस्थाएं गिरा दी जाएंगी, मगर ये लोग हैं कि ये कौन लोग हैं जो आकर मेरे मुझे इतनी मदद करना चाहते हैं। हर कोई ऐसा दिन नहीं गया है जिस दिन मुझे दस लोगों ने बहुत गंभीरता से कुछ ऑफर ना किया हो। कोई ऐसा दिन नहीं गया है। पुलिस वाले ने भी अलग से गाड़ी रोककर सलामी दी है कि आप करते रहना, डरना नहीं। एयरपोर्ट के जो जवान हैं वो तक कह रहे हैं, सामान चेक करते हुए धीरे से कह रहे हैं कि आप डरना नहीं, आपने बिल्कुल सही किया है। ये ये आवाज़ें क्या हैं? इसका मतलब है कि इस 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 लोकतंत्र को जो लोग मुर्दा बनाना चाहते हैं, मैं उनको बताना चाहता हूं कि उसमें जान है, अभी अभी जान है, अभी वो जिंदा है, किसी तरीके से जिंदा है।
रवीश जी, आप आए, आपने हमें समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारी बातचीत हुई और बहुत खुल के आपने सारी आलोचनाओं का जवाब दिया जो आपके प्रति होती हैं।